लाइट चली गई थी इसलिए थोड़ा सा रुकावबट के लिए खेद है एक्सर आप सुनते हैं दूरदर्शन के माध्यम से तो मैंने जिक्र किया है साथ सुरों का तो हमारे जीवन में साथ का महत्व बहुत ही महत्व कुण माना जाता है जैसे सब्तरिशी, सत्ता के साथ दिन, साथ वाजुवा, सेवन कॉंटिनेंट, इंदर धनुष के साथ रंग, साथ समुंदर पार, सा साथ वचन, सेवन इन हेवन, लकी सेवन और हमारे संगीत के साथ स्वर, कहते हैं कि संगीत के बिना शिक्षा अधूरी है, रचनात्मक्ता वा सरजनात्मक्ता के विकास के लिए शिक्षा में संगीत का होना बहुत ही अनवारी है, गायन, वादन और निरत, इन तीनों कलाउ के समावेश को हम संगीत कहते हैं और हमारे हिंदु धर्म का निर्त, कला, योग से गहरा संबंध है। हिंदु धर्म मानता है कि ध्वनी और शुद्य प्रकाश से ही प्रम्मांड की रश्नव है। हमारे चारोवेद, स्मिर्ती, प्राण और गीता आदी धर्मिक ग्रंतों में धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष को साधने के हजार उपाय बताए गए है। इन उपायों में से एक है संगीत। संगीत हमारी भारतिय धरोहर है और भारतिय शास्ति संगीत के उत्पत्ति वेदू से जाने जाती है। जब हमारे रिशी मुनी ओम शब्द का जाब करते थे और इस ओम शब्द में तीन अक्षर सम्मिलित हैं। ब्रह्मा अर्थात स्रिष्टी के रचेता, विश्नु अर्थात जगत के पालनहार, महेश अर्थात संगहार करने वाले। इन तीनों शक्तियों का समावेश है ओम और इन तीनों अक्षरों को जिगवेद, सामवेद और यजुरवेद से लिया गया है। कहते हैं कि सास्वल की उत्पत्ति ओम के ही गर्ब से हुई है। और इस तरह ओम को ही संगीत का जगत कहा जाता है। फिर रचना हुई संगीत के साथ सुरूं की। साथ अग्नीदेव। चात्तक से जिशव देव्रमदेव। बक्री से कांधार। देवी सत्ति कौवे से मध्यं मां भग्वान शिव। पोयल की कूप से पंचम पा देवी लक्षुनी। मेंडक की तर्र से धैवत धा भग्वान गणिश। और हाती की तिगाड से मिशाद है। भग्वान सूर्य देव। और आप देखेंगे की भग्वान सूर्य देव। संगीत के साथ सुरूं की तरह। उनके रत में भी साथ गोड़े हैं। साथ अश्कों के रत पर सवार है। आरत में संगीत की परंपरा अनादिकाल से हो रही है। आप अगर गौर करें। तो हिंदों के सभी देवी देवकाओं के पास अपना अपना एक अलग बादियंत है। भगवान विश्न के पास शंक है। देवी सरस्वपन के पास अनिना है। शिव के पास जमरू है। नारत के पास खड़ताल और बीना है। भगवान शिरी प्रिश्न के पास। बाद सुष्पन के पास। नेक्स वीडियो। हमारे संगीत की उत्पत्ती खिर्देगत भावो में ही मानी जाती है। एतिहासिक दृष्टी से भारतिय संगीत की परंपरा प्राचीन काल से ही रही है। और ये माना जाता है कि संगीत के आदी प्रेरख भगवान शिब और देवी सरसती है। आज अगर हम देखें तो भारतिय संगीत के महान संगीत कारस्वामी हरीदास, कान सेन, अमीर खुसरों जैसे कला कारों ने भारतिय संगीत की उन्नती में बहुत योगदान किया है। इसके बाद पंडित भीन से जोशी, पंडित रभी शंकर, अल्ला रखा, बिसमिल्ला खा, किशन महाराज, किशोरी अमूनकर, एमेस सुबाल लक्षमी, बालमुरली कृशन, एमेल, वसंत कुमारी जैसे महान संगीत कारों ने आज के इस युग में इसे कायम रखा है। ऐसे महान संगीत कारों को हम शत-शत नमन करते हैं। क्या है संगीत की भाषा? वैसे तो संगीत हम सभी को लुभाता है, कहा जाता है कि संगीत के पीछे खोदा चलता है। ऐसा शायद ही कोई व्यक्ती होगा जिसे संगीत पसंद ना हो। और संगीत की भी अपनी एक भाषा होती है। संगीत की भाषा आत्मा को आनंदित करती है, जिसकी बजा से हम अपने दुख दर्द भूल जाते हैं। संगीत ही ऐसी भाषा है जो दिल से निकलती है और दिल तक पहुँशती है। दुनिया में कितनी ही भाषाएं हो जाएं, मगर संगीत से अची भाषा कोई नहीं। आए संगीत की भाषा के बारे में कुछ और जानते हैं। हमारे गुरू श्री सतीश पोपलीजी से हमने बात की, जो एक म्यूजिक डिरेक्टर और एक म्यूजिक अरेंजर हैं। तो उन्होंने म्यूजिक लेंग्विश के बारे में हमें कुछ इस तरह बताया। इटल्में वाई जिन्हरी से हमें। और रोजित दो अपेज़ पूपलि आप नमस्कार, मेरा नाम सतीश पूपली है और मैं दोरे मी मुझीकल गुरूप का मुजिक ब्रेस्टर एंड मुजिक रेंजर हो और नू इरा पब्लिक स्कूर्स मायापूरी में मैंने पांच वश्वतर है दे मुजिक पीचर भी काम किया है आज मुझसे कहा गया है कि मैं मुजिक इज लेंगविच इस टॉपिक पर आप से कुछ बाते कर आप यदि एक मुजिशन है या मुजिक लबार है या हो सकता है आपने अभी कोई मुजिकल इस्टिमेंट बचाना या सीखना शुरू किया हो या फिर वोकल मुजिक सीखना शुरू किया हो या हो सकता है आप एक प्रोफेशनल मुजिशन हो क्या आपको मालू है कि मीजिक की भी एक लेंगवेज होती है मीजिक एक युनिवर्सल लेंगवेज है यदि संसार के अलग लग देशों के उन मीजिशन्स को एक मंच पर इकठा किया जाए जो एक दूसरी की शक्तों की भाषा को नहीं समझते हैं तो भी वो मीजिशन्स संगीट की भाषा के द्वारा अपनी भावनाओं तो व्यक्त करने और एक दुसरे से संभात करने में सब्सक्राइब हो जाएंगे क्योंकि मीजिक एक इंटरनेशनल लेंगवेज है इस विश्व की सबसे परसिद और लोगत्रिय भाषा संगीट ही है जिस तरह से बोलने वाली भाषा की एक लिपी होती है जिसको लिखा, पढ़ा, समझा और बोला जा सकता है उसी तरह music language की भी एक लीपी होती है जिसको लिखा बढ़ा और समझा जा सकता है संजीत भाशा का एक ऐसा साधर है जो आपको हसा सकता है रुणा सकता है आपको खुश कर सकता है और आपको उदास भी कर सकता है जी हाँ ये है हमारा संगीत जो हमें हसा सकता है रुला सकता है उदास भी कर सकता है संगीत मानब जगत को इश्वर का अनुपम देविये वर्दान है ये ना सरहदों में कैद होता है और ना भाशा में बंदता है माना हर देश की भाषा पहनावा खान पान भले ही अलग हो लेकिन हर देश के संगीत में सभी साथ स्वर एक जैसे होते हैं और ले ताल भी एक जैसे होती है सरगम हमें एक होना सिखाती है हम है साथ सुरों की सरगम गाएं गीत खुशी के हर दम मिलके रहें, एक बनें, यही सिखाएं सबको, हम है साथ सुरू की सरगम, एक भारत, श्रेष्ट भारत अभी हमने language की बारे में जाना, कि हमारे संगीत की language क्या है हम उसको कैसे समझें, और अब हम संगीत की भाषा को कैसे पढ़ा जाता है हम संगीत की भाशा को किस तरह पढ़ते हैं, किस तरह पढ़ेंगे और किस तरह अपने बच्चों को पढ़ना सिखाएंगे हमारे संगीत में संगीत को कैसे पढ़ें और पढ़के संगीत की भाशा को किस तरह समझ कर गाएं और बजाएं संगीत में सुरों को लेकर हम गीत को स्वरवद्द करते हैं उस गीत के बोलों को समझ कर उस गीत के भाव को समझ कर स्वरों के जरीये लोटेशन शीट बनाकर बच्चों को सिखाते हैं जिसमें बच्चों को अच्छी तरह सवरवद्द आ जाता है और उस गीत के शब्दों की मानता भी पता चाल जाती है कि कभी क्या कहना चाह रहा है जिस तरह हम बच्चों को ABCD, AIE, 123 की पहचान कराकर उनको पढ़ना सिखाते हैं उसी तरह से हम बच्चों को भी सरगम लिख करके उनको पढ़ाएं तो बच्चों को बड़े होने तक आसानी से वो चीज याद रह सकती हैं Music Reading के बारे में हमने हमारे मित्र हैं कि मुंबई में जो बहुत अच्छे Music Director है उनसे Music Reading के बारे में बात की तो उन्होंने हमें कुछ Music Reading के बारे में इस तरह बताया विवेग प्रकाश जी Music कलम के जरीयर से लिपी बद्र कर लेते हैं तो वो चीज जनमों जनमों तक के लिए वर्षों के लिए अजोंस हमेशा के लिए स्थावें करता है जैसे ना आपको बताओ कि हम कभी कोई गाना गांते हैं अब मैं आपको जैसे डोलाइद इसको आओ आसमा की हवा चाहिये, आसमा की हवा चाहिये, माली ते मैंने ये इसे गया, जो दूसरा बिक्ति उसे सुनेगा वो अपने आंदाधा से सुनेगा कि यह वो किसी ओर को सिखाएगा तो वो फुरथा चेंज आता जाया मैं जूँ असली तो उना पर कंप जाएगी तो अब उसमें क्या है कि जब लिख लेते हैं तो चीजे हमारे पर कमार लगए। हमेशा ही एक जैसी ही वह चीज़ रहेगी और उससे हमको किसी भी दूसरे व्यक्ति को सिखाने में बहुत मदद मिलेगी जब दूसरा व्यक्ति नोटेशन पढ़ता है तो उसको देखेगा तो उससे किसी टीचर की जरुरती नहीं होगी अब आप देखेगे मैं आपको बताता हूँ जैसे हम लोग नहीं है मैं आपको कुछ जरी स्टर से दिखा रहा हूं यह सब हमारे नोटेशन के रहे हुए जैसे मैं कोई बैंडराउंड प्रिजिक किया कभी हमारे काने हैं अब में तो इससे पिर पूरी चीजे मेरे कंडोर मे इंगलिश नोटेशन वेस्टर नोटेशन सब चीजे मेरे कंट्रोल देरे तो इससे गाने का स्वरूप नहीं भी वरता है यह देखे यह वेस्टर स्टाइल से लिखना हुआ है बार चार्ट इसको कहते हैं और यह हमारा इंडो वेस्टर स्टाइल और इस तरह से हम हुआ है तो इससे कोई भी व्यक्ति जो है इस गाने की असली ट्यून जो है वह पता करता है जैसे अब देखे जो शास्त्रों टिफिली से जो गायर रताते कि यह कितना सुन्दर बना हुआ है यह एक पूरी लाइन पे एक चीज पूरी लिखी हुए है जो नोटेशन मैं आपको एक और बात बता हुँ जैसे देखे शास्त्रों पूरी दिफिली जो गाया है जास्त्री गाया हुआ है उन सब में नोटेशन की कितनी इंपॉर्टेशन की अभी आज हम गाते है सादा शेव गजमना तो अभी जो हम लोग ने गाते हैं तो यह चीज गाने से तो अब लेकिन जब उसको लिपी बंद जलियों करके किताबों के में जब इस चुदेंस को बताया जाता है तो हर शुदेंस को एज पढ़ लेता है और इस लोगी इंप सथेंद याता है अब आजकल अजय से मैं बताता हूपको मैं अबस्टा नोटेशन देटा हूँ ज़ता हूँ लिकिन हमारा अगरी नोटेशन जो है वो बहुत ज्यादा सप्ल है और बहुत ज्यादा सथी बहुत ज्यादा पर्फेट है तो आप सबसे यह रिप्ट्वेस करूगा कि आप उसको वे प्रकार जी ने बहुत अच्छी बाते हमें बताया म्यूजिक को कैसे पढ़ा जाता है और अभी कुछ दिन पहले हम जब ऑनलाइन क्लास में अपने छोटे बच्चों को एक गीस सिखा रहे थे हमने बच्चों की सिखा रहे थे विश्वु विजेता बनेगा भारत करें तो एक पैरेंट ने मुझसे कहा कि सर अगर आप बुरा ना माने तो इस गाने की नोटेशन आप मुझे बता दीजिए तो मैंने उनको ऑनलाइन नोटेशन बताई उन्होंने उस नोटेशन को लिखा क्योंकि वो संगीती बारे में जानती है और नोटेशन को पढ़ना जान आघर हम ऐसे ही अपने बच्चों को स्वरों की पहचान कर आए उनको पढ़ना सीखा है तो बच्चा आसानी से हर स्वर को पकड़ सकता है और उन स्वरों के साथ सकता और अब हम बात करते हैं गंस्त की जैसे कह मैंने बताया मैं मैथ्स, लैंग्वेज, इस्ट्री, दिंग और साइंस तो जीवन एक गणित है इसे बनाना पड़ता है Math Department अगर सुन रहे हैं तो बहुत अच्छी तरह सुनें इसको जीवन एक गणित है इसे बनाना पड़ता है कभी करते हैं जोड तो कभी घटाना पड़ता है चलती नहीं कभी समांतर उच नीच हो जाते हैं सम विशम के खेल में कितने आड़े आते हैं कभी करते हैं गुणा तो कभी भाग भी करना पड़ता है जीवन के इस गणित को हल भी करना पड़ता है जीवन के इस गणित को हल भी करना पड़ता है हम अपने जीवन को अगर मधूर और सुन्दर बनाना चाहते हैं तो संगीत को अपना दोस्त बनाए संगीत सबका दोस्त बन सकता है और संगीत हमेशा से गणित के साथ जुड़ा है हमारा शास्त्री संगीत इसका सच धारण है आंत्रिक रूप से ताल और मीटर की अबधारण संख्याओं से जुड़ी है हम बच्चों को क्लास में 1, 2, 3 काउंटिंग कराते हैं शिखाते हैं तो उनके ताल साथ साथ चलते हैं क्लास मौन के बच्चों को हमने क्लास पर ताल बजा करके सिखाया था एक वर्षाप के दोरान तो आएए देखते हैं उसे एक छोटी सी बच्ची की वीडियो जिसने हमें 1, 2, 1, 2, 3 करके सिखाया अब देखिए इसमें दो बच्चों ने काउंटिंग की 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3 बोल की की लेकिन एक बच्ची ने उसको स्वर में गा कर की किया 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3 तो उस बच्चे के अंदर देखिए ले है, सुर है, ताल की समझ है और उसने ले के साथ को गाया हमारे संगीत में ताल नमबरों के साथ जुड़े हैं जिस तरह आप एक नमबर में तेस नमबर को ले करके math में permutation and combination बनाते हैं, उसी तरह से हम भी संगीत में स्वरों को लेकर बनाते हैं, आप math में divide, multiply minus, plus करते हैं हमारे संगीत में मंद्र सब्तक तार सब्तक, मद्र सब्तक गमक, मुर्की खटका, सम खाली होता है और ये सब math का ही कमाल है ताल कई प्रकार की होती है वेकिन तीन ताल, जो सोला मातरा की है इसी तीन ताल से सारी तालों का अविश्कार हुआ है जिसको हम आदी ताल भी बोलते हैं अब जैसे ये हम तीन ताल जो है उसके बोलें धा धिन धिन्दा, धा धिन धिन्दा धातिन तिन्ता ताधिन धिन्दा सोला मात्रे के वीट है अभिनन्दन शुब स्वागतं धित्ताल स्वर्वाद रचाए काए हम सरगं अभिनन्दन शुब स्वागतं तो इसमें सम खाली भरा सब कुछ होता है ये एक मैच से रिलेटिड है अगर हम एक भी ताल छोड़ देते हैं तो हमारा गाना हरा हो जाएगा मन तरबत हरी तरिशन को आज ये तीर ताल पर आधारी था इसी तरह से बहुत सारी ताल है जैसा कि अभी आपने देखा वीडियो के जरीए जो एक पीपीटी आप में देखा पोस्टर के जरीए शितल मैम जरा दुबारा से दिखाना वो इमेज तालों की जो है इसमें आप देख रहे हैं कि ताल दादरा है ताल रूपक है ताल कहरवा है ताल तीन ताल है अब जो कहरवा ताल है आप देख रहे हैं यह ताल कहरवा है अब ताल कहरवा है और हम यह ताल हमें पू का टेबल तरशाती है तू बिन सा 2 तू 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 हम फूरी तू ती शिक्स तू फोर तै इट हमें इसके वह भयता से लाने बने हैं तु भी हो माता पिता तु भी हो तु भी हो बन्जो सखा तु भी हो, तु भी हो माता पिता तु अब यह ताल बच्ती जा रही है, हम इसके ताल के साथ और भी गहने जोड़ सकते हैं हो गई मैं ही मोरी चुनरिया औरे बदन से औरी चुनरिया हाँ जाके बाबुल से नजर मिलाओं कैसे घर जाओं कैसे तो यह हमारी ताल एहरवा अब जैसे ताल दादरा है यह हमें थ्री का टेवल सिखलाती है त्री वनजा थ्री टूजा शिक्स इसमें छे मातला है वन टू थ्री वन टू थ्री वन टू थ्री फोर फाइट शिक्स अब इसके बोला है धातीना धातीना अब इस ताल पर बहुत से गाने है सूरज की गर्मी से जलते हुए तन को मिल जाए तरवर की छाया सूरज की गर्मी से जलते हुए तन को मिल जाए तरवर की छाया ऐसा ही सुख मेरे मन को मिला है में जब से शेरन तेरी आया मेरे राहा दादीना धातीना दादीना धातीना हमारी ताल चल रहे है और इसमें और बहुत से गाने अकेले हैं चले आओ यहां हो कहां बाज गे तुमको कहां हो अकेले हैं तो यह हमारी ती दाद्रताल इसी तरह से हैं रूपक्ताल साथ मात्रा की टीतीना धीना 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 तू जडाम है तू रहीम है तो यह रूप अक्ताल है हमारी जो मैंने आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम आके लिए अब हम बात करेंगे साइंस के उपर जैसे कि मैंने बता है हम म्यूजिक को हर सब्जेक्ट के साथ रिलेट कर रहे हैं साथियो हमारे हिंदु धर में संगीत को और अच्छी तरा से जानने के लिए हमें संगीत को समझना पड़ता है और संगीत मोख्ष प्राप्त करने का एक साधन है संगीत में हमारा मन और दिमाग पूरी तरा से शांठ और स्वस्त रह सकता है हमारे भारती शास्ती संगीत के विद्वानों ने ऐसी सैक्डो धोनियों को खोजा है जो हमारी प्रकृती में पहले से ही विद्वाने उन धोनियों के आधार पर ही उन्होंने मंत्रों की रचना की इसके अलावा उन्होंने धनी विज्ञान को अच्छे से समझ कर विज्ञान के माध्यम से शास्त्रों की रशना की मगर आज का विज्ञान आज भी संगीत और धनी के महत को खोज में लगा हुआ है मगर देखा जाए तो रिशी मुन्यू से अच्छा कोई भी संगीत के विज्ञान को नहीं जान सका जिस तरह से हमारे फिजिक्स में साउंड, फिक्वेंसी, वेविलेंद, पिच, वॉल्यूम से मिलकर हम संगीत बनाते हैं उसी तरह से डिफरेंट वॉल्यूम ओव वाटर से भी संगीत को पैदा कर दिया जाता है उसे हम जलतरंग कहते हैं जलतरंग, काश्ट तरंग, सितार, प्यानो हमारे वैग्यानिकों का कहना है कि अगर छे साल से लेकर आठ साल के बच्चों को हम प्यानों, सितार, जलतरंग अगर सिखाएं तो उनका दिल और दिमाग दोनों ही दुरुस्त रह सकते हैं तंदुरुस्त रह सकते हैं, स्वस्त रह सकते हैं जिने नींद नहीं आती है, उनको भी संगीत सुनना चाहिए स्थीन. थे वाइक उखना संगीत i s 19 prasana को अच्छका लगता है लिपोस सप्ट कि अदू संगीत सब्सक्राइब सब्सक्राइब हो सभाज़ीitti अपनी एक स्टुडेंट से इस बारे में बात की, तो उसने हमें संगीत के बारे में कुछ इस तरह बताया कि उसको संगीत क्यों अच्छा लगता है। अच्छा लगता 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 है। अच्छा लगता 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 है। अच्छा लगता लगता है। श्री पुर्शृत्म शर्मा जी हैं एक संगीत अग्ये उनसे हमने इस बारे में बात की और उनका लिखा भी है। तो उन्होंने हमें ये बताया कि राग से हम रोगों को दूर कर सकते हैं। राग पूरिया धनाशरी चिन को नीद नहीं आती है। वो अगर सुनेंगे तो उनको नीद आने लगेगी। राग मालकौस तनाप को भगाता है। राग शिवरंजनी मन को सुखद अनभूती देता है। राग सोहनी आत्म विश्वास जगाता है। राग भैरवी बलट प्रेशर को नियंत्रित रखता है। राग तोड़ी क्रोध और सिर्द दर्थ से निजात दिलाता है। संगीत दुनिया में हर मर्ज की दवा मानी जाती है। मैंने एक जगा पढ़ा था कि हमारी इटिली के एक राजा मुसलेनी हुआ करते थे। अगले दिन प्रोग्राम खतम करने के बाद राजा मुसलेनी ने उनको अपने घर डिनर पर इन्वाइट किया। और ऐसे ही बातों बातों में मजाग किया पंडित ओमकरना ठाकुर जी से के ठाकुर जी मैंने सुना है कि आपके यह अगर कोई राग गाता है तो पानी बरस जाता है। दिये जल जाते हैं भगवान कृष्ण जब बांसुरी बजाते थे तो सारे पशुपक्षी आ जाते थे। मैं तो इस बात को नहीं मानता है मुझे यह जूट लगता है। तो पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी ने उन वाउल्स के अंदर पानी को भरा और एक जल तरंग का रूप दिया। और जब उस पर राग पूरिया बजाना शुरू किया तो देखते ही देखते राजा मुसलेनी डिनर टेबल पर धराम से सिर रखकर गिर गए। और देखते ही देखते वो चार घंटे की चिर निंदरा में सो गए। चार घंटे वाद जब वो नींद से जाए गए तो देखा पंडित ओमकरना ठाकुर जी राग पूरिया बजा रहे थे। तब पंडित जी ने कहा देखा मेरे भारती शास्ती संगीत की ताकत उसने आपको सुला दिया आपको नींद नहीं आती थी। तो राजा मुचलनी बहुत शर्मिंदा हुए उन्होंने पंडित ओमकरना ठाकुर जी को बहुत सा धन देना चाहा अपने यां रुकने को कहा लेकिन पंडित जी ने सब कुछ ठोकरा दिया इंडिया वापस आ गए तो ऐसा है हमारा भारती शास्तिर संगीत संगीत ही ईश्वर संगीत ही पूजा संगीत के बिना है न कोई दूजा साथ सुरों की सरगम से बना है संगीत पानी की कलकल सुनाती है मधुरगीत संगीत ही मेरी पूजा संगीत ही मेरी मीत संगीत से कर ली मैंने बेपना प्री अब मैं अपने संगीत विचार रखने के लिए संगीत शिक्षि का सुमना सेन गुपता से कहूँगा कि वो आकर संगीत की कुछ ऐसी बाते बताएं जो आप लोग सुनें दन्यबाद परलवी सर, सर की बात से मैं सहमत हूँ कि संगीत एक साधना है चाहे विल्स्टन म्यूजिक हो या इंडियान, शास्चिय संगीत हो या सुगम संगीत मेरा मानना है कि हम सभी की रगों में संगीत दोड़ता है, हम सभी का दिमाग संगीत पर प्रतिक्रिया देता है, चाहे हमने संगीत की ट्रेनिंग ली हो या नहीं आज में आप लोगों को संगीत की शक्ति की बारे में बताने जा लिए, तभी सरस्वती माता की मूर्टिको गौर से देखा आप लोगों ने, याद आ रहा होगा, कि सरुस्वती माता की बाएं हाथ में वीर्णा होती है और दाएं हाथ में पुस्तक इसका तात पर यह क्या है? देखे, सरुस्वती माता हमारे चरी में मस्तिच को रिप्रेजेंट करती है और उनकी बाएं और दाएं हाथ मस्तिश के बाएं और दाएं भग को बताने हैं दाएं हाथ में पुस्तक मतलब हमारा दिमाग का जो दाएं हिस्सा वो पढ़ने लिखने का काम और बाय हत्मी वीना मतलब हमारे मस्तिष्क का बाया हिसा संगीत वक्त कला से संबन दिन है इसका मतलब हम सब ही की मस्तिष्क में संगीत को समझने और उसमें रिस्पॉंड करने की शक्ति जन्म जाती होती है संगीत हमारे जीवन का एक अविन्य अंगे है क्योंकि वो हमारी भावनाओं को व्यक्त करने का सर्वतम मात्धम है इस प्रित्वी पर इतने भी जीव है वो सब जीव संगीत पर प्रतिक्रिया देते ही है जीवन तो पेड़ पौधू में भी है तो आए सबसे पहले हम पेड़ पौधू की ही बात करते हैं पौटने की शेत्र में सर देसी बूज की प्रयोग चला मतलब एक लैब में एक बार पंडिक ओंकाना थापू से राग भैर भी गाई थी गाने से पहले मशीनों के द्वारा पौधों की पत्तियों की स्तीती लेख ली गई थी और गायन के बाद उन पर आई नई चमक भी सबने देखी दरहसल पंडित जी का मधूर स्वार सुनकर दिक्षों की प्रोटोप्लाजम की कोच में रहने वाला ख्लोरोप्लास्ट एक्टिव हो गया विशलित और गतिमान हो गया इतना ही नहीं संगीत छोटे से लेक्यार बड़े जीवों पर भी अपना कमाल दिखाता है मध्ध प्रदेश का एक संभाग है सागर जहां वर्मिक कॉंपोस्ट बनाने के लिए एक किसान अपनी केच्चुओं को मतलब आर्थुअम्स को म्यूजिक सुनाते हैं जिसकी प्रभाव से आर्थुअम्स अपना खात बनाने का काम साड़ दिन की जगा 45 जिन में ही पूरा कर लेता है आए देखते हैं यह कैसे पॉसिबल होता है इतल मैं आवाज नहीं आ रही है अज की तारीक में पूरी दुनिया में इनसानों ने पूरा इस्ट्रेस फैला रखा है तो हर किसमे के पेड़ पॉधी को हर किसमे के जानवर को जीव को इस्ट्रेस है तनाव है तो जिस तरह से हम अपना तनाव रिलीव करने के लिए कोई अपने पसंद का गाना सुनते और तनाव दूर होता है इस तरह से अगर हम केचु को भी म्यूजिक सुनाते हैं तो उनका भी तनाव दूर होता है तो हमने इनके लिए 12-13 गाने सेलेक्ट कर रखे क्लासिकल इस्टूमेंटल म्यूजिक है जिसमें रिदम है दून है सब्द नहीं है वो जब हम सुनाते हैं तो जो केचु आप गाने सुनकर विधाउट गाने से जो काम करता है वो 60 दिन में और गाना सुनने के बाद उतना ही काम 45 देज में कम्प्रिट कर देता है तो आपने सुना अभी संगीत का प्रभाव समस्थ प्रक्रितिवी संगीत की प्रभाव से प्रभावित आरती संगीत साहित्य में तानसिन से सम्मंधित कई चमतकारिक बात के सामने आती हैं जैसे दीपक राग गाकर दीप चला देना या मेच राग गाकर बरसात करवा देना अपनी सुवरु की प्रभाव से खेरन आदी जानवारों को आसपास बुला लेना आदे ये तो हमें मन नहीं होगा कि संगीत हमें कनाव मतलब स्ट्रेस और अफसाद यानि डिप्रिशन से जूजने का बहुत आकत देता है हमें हम कितने भी धके हुए हो संगीत चला कर उसकी धून में धुरा सा जुमियें देखिये संगीत आपका सारा ठकावट दूर कर देगा उस साहा और उमंग से आपका दिलो दिमा को तरू ताजा कर देगा संगीत पर तढ़ा तढ़ा की रिशर्च किया जा रहा है जिससे ये सिध्धे होता है कि संगीत में वो ताकत है जिससे हमारी श्रवन शक्षक की विक्सित होती है और साथ ही हमारी समझने बुझने की शक्ति भी बढ़ती है देखिए जब हम कोई संगीत सुनते हैं हम समझने की कोशिश करते हैं कि संगीत अपनी गीत से हमें क्या समझाना चारा है और तो और जब हम इंस्ट्रुमेंटल म्यूजिक सुनते हैं तब कोई भी हमें बात्यजंत्र की क्रम सिखाया नहीं होता है हम सुनके उसको समझने की कोशिश करते हैं अपनी बुध्धी से कि इसकी बात कौन सी इंस्ट्रुमेंट बज रहा है कोई भी संगीत अगे हमें ले ताल आधी कुछ भी समझान नहीं रहा होता है तीन तरसल की बच्चे को हम लोग नरसरी राइम्स पढ़ाते हैं बच्चे को पता ही नहीं होता और गीत संगीत में वो बच्चा पता नहीं कितने दानकरिया अनन्द मंगल में खासिल कर लेता है और तो और अब तो इन सोच के आश्चरे होगा अगर हमारे ही बात लिया जाए हम लोग जब छोटे थे जो जो राइम्स जो जो हिंडी कविताए हम लोग सूर में काके सिठा था वो आज भी हमें पक्त की तरीके से याद है यह है चमतकार संगीत का और यही कारण है हमारे बच्चे गाने की लिरिक्स बहुत जल्वी थोरी सी कोशिश कर गए याद कर लेते हैं और वो ही बच्चे अपनी सिलवर्स का कोर्स जो है वो रजगोट कर भी याद नहीं कर पाते इसका कारण यह है कि संगीत हमारे मस्तिश की डाया और बाया दोनों हिस्से को स्टिमूलेट कर देता है इसी कारण दिखा गया जो बच्चे संगीत में परदर्शी होते हैं जादा तर वो बच्चे पढ़ने में भी अच्छे होते हैं क्योंकि उनकी पसंदिता विशे संगीत की साधना करण करती है उनकी कंसेंट्रिशन लेफिल बढ़ जाती है वो ही कंसेंट्रिशन लेफिल जब वो पढ़ने के लिए बैटते हैं पढ़ाई में भी काम आते हैं इसलिए ऐसे बच्चे धीरे-धीरे जिन्देगी की हर शित्र में निखर कर सामने आते हैं हमारे स्कूल के कुछ ऐसे बच्चों का उधारन में आपके सामने रखना चाहूंगी यही सब बच्चे हमारे स्कूल के मानने हुए singers और dancers हैं और यही सब बात को मद्दे नजर ड़कती हुए CBSE ने art integration पर इतना जोर दिया हुआ है CBSE के निद्देशों के अनुसार हमने की हमारे स्कूल में दवहारिक रुप से संगीत को सिखाने का प्रयास किया जैसे class 1 में English का chapter है my body parts इस chapter के अंदर बच्चों को एक English song सिखाया Be careful little eyes what you see, be careful little ears what you hear ये गाना गाते गाते ये गाना जब बच्ची सीख गयें तो इस गाने की साथ बच्ची body parts and how it works इसकी बारे में गाने गाने में ही बच्चों ने सीख दिया Class 2 में Plants are Grim Friends TVS का chapter, इस chapter से relate करके एक गाना पेड़ प्यारे प्यारे हम हम देते हैं शुद्ध वायू, कम ना हूँ हमारी आयू जिसने हमें है काटा, तोड़ेंगे उससे नाता इस गाने की माध्यम से हमारे जीवन में पेड़ पौधों की जरुरत की बारे में हमने बच्चों को सिखाया और बच्चे बड़े आसानी से गाने को सीख गये और हमें पेड़ पौधे क्यूं लगाना चाहिए उसको क्यूं बचाना चाहिए इस बारे में सिखे ऐसे ही हमने Class 3 में गाने की माध्यम से Water Conservation जैसे जटील विशय को सिखाया Class 4 और 5 में साहित के साथ संगीत को जूटते हुए बच्चों को भारत के अलग-अलग स्टेट की Regional Language की गाने सिखाया आए सुनते हैं एक दो गीत तर विधना में प्या से तुम में से खज्तों को जूतो में साहित को जूए खशा शन rhetor कॉ जिविया हो की तो począt्zen को धना इस रंस्तॉ झाल प्तुर करे जो अदोड्यायां कर दा कर दो कर दो कर दो आब सही एगाएं। कर दो डहिए बह्त पड़ी सांदु कर दो देखा आपने संगीत की सूर में जूमते हुए बच्चों ने अपने difficult chapters को कितने असानी से समझ लिया और जिन्दगी भर उसको बच्चे याद भी रखते हैं सिर्फ आम बच्चों की बात भी है जो बच्चे physically challenged होते हैं उनकी जीवन में भी संगीत द्वारा पभावित होते हैं दिवाकर शर्मा जैसे बच्चों की नाम कौन नहीं जानते हैं हम सभी जानते हैं जो आँखों की रोश्नी ना होते हुए भी संगीत की जादू से पूरे भारत में प्रसिध हो गया टीवी रियलिटी शोज में उसने अपनी संगीत की प्रथिवा दिखाई और उसकी पूरी परसनलीटी बदेगे आए सुनते हैं दिवा करकाई गीत जरा सी दिल में दे जगा तू जरा सा अपना ने बना जरा सा खाबों में सजा तू जरा सा यहादों में बसा मैं चाहू तुझ को मेरी जाबे पना मैं चाहू तुझ को मेरी जाबे पना जो स्पेशल चाइड होते हैं जिने मनोवज्ञानिक समसाई होती हैं उनके लिए संगीत किसी थेरापी की तरह प्रयोग किया जा रहा हैं मानसिक व्यादियों के लिए संगीत एक टूल की तरह प्रयोग किया जा रहा हैं और्टिस्टिक बच्चों में या मानसिक रूप से चैलेंची बच्चों में दवहर गत्थ समसाई होती हैं जिसे संगीत की थेरापी से ठीक किया जा रहा हैं संगीत एक multi-sensory मतलब बहु सम्मंधी अनुभव शात्रों के लिए पस्तुत करता है, जिससे उनमें बोलने की शमता का विकास होता है, अपनी बात रखने में स्पर्ष्टता आती है और उनमें एक अलग से confidence भी ग्रो करते हैं. ये सिर्फ एक बाते नहीं है, हमारे स्कूल के एक बच्चा शात्रा है, जिसे mild autism की diagnosis हुआ था, उसे किसी से भी आख मिला कर बात करने में परिशानी होती थी, धीरे धीरे उस शात्रा ने संगीत में रूची लेना शुरू किया, उसने संगीत की कारे क्रोमे में भाग लिया, स यहां तक की उसने अलकायागनिक और उधित नरैन का stage भी बनाया, संगीत उसकी प्रेरना बन गया, और उसने उसमें उस बच्चे की अंदर एक अलग से confidence ला दिया, धीरे धीरे उस बच्चे ने लोगों से आखे मिला कर बाते भी करना शुरू कर रही हैं, आए सुनते हैं मेरे घर आई, मेरे घर आई, मेरे घर आई, एक उबस परी, एक नंदी परी, मेरे घर आई, मेरे घर आई, मेरे घर आई, एक नंदी परी, एक नंदी परी, इसकी बातों में से हैं जिद्धे की निचार, इसकी तासों में तरंपी महरतार, मेरे घर आई, मेरे घर आई, मेरे घर आई, एक नंदी परी, एक नंदी परी, एक नंदी परी, एक नंदी परी, तो देखा आप लोगो ने संगीत का प्रभाव, confidence के साथ गाना और track के साथ proper coordination करके इतने confidence के साथ इस बच्ची ने गाना लाया संगीत की शेत्र में यदि रोजगार की बात करी तो संगीत ने कहीं लोगों को आसमान की उचाया चुने का समर्थ दिया है क्यूंकि संगीत की शेत्र में रोजगार की अनंत संभा बनाए है आज बच्चे और बड़े सभी इंटरनेट की माध्याम से तरहा तरहा की प्लैटफॉर्म पर अपना चैनल पता वेबसेट्स कोल कर अपरेट कर रही है यूट्यूब पर भी अपने वीडियोज बनाकर अप्लोड करके लोग ऐसा कमा रही है और चट्चित वप्रसिध भी हो रहे है आर्श्व गायक, वादक और नर्नत की रूप में भी लोग संगीत को अपना करियर बनाकर सम्मान पा रही है ये करियर युवाओ को बहुत लुभा रहा है क्योंकि अपनी पसंदिदा विशय पर कड़ी मेहनत और उसके बाद रातो रात शोहरत इन्युवाशिटीज में प्रोफेसर, लेक्टरर तो है ही है साथ में अपना म्यूजिक स्कूल खोल कर खुद संगीत की तालिम भी दी जा सकती है म्यूजिक खिरपिस्ट के करियर में भी अनंत संभवा नहीं है म्यूजिक कंपोजर साउंड रेकॉर्डिस्ट साउंड डिजाइनर लाइट डिजाइनर और म्यूजिक क्रिटिक्स और भी नए नए प्रयोगों से संगीत की माध्धम से अपनी सपनों को साकार किया जा सकता है क्योंकि संगीत में ही वो शक्ती है जो आपकी जीवन को संगीत में बना सकता है नमशकार धन्यवाद तूप वो बत्कित है यूजजए बत्रीट। प्रण्य प्राइप पर्णे bolड सो LIVE अ 된ीवे जयू ख्यूज़ टेंसा प्रामा करेण हम जो ए gagn GL Jang और उम स्बूसा भी का ंूज़ कchs स्टेत्र निटिश् הुनRAYन दूमieves सथ साइ्ट एब एक जिंग्ट kaar चालें उन्तोंग उड़ी ऑट उसका nasıl और रिंग दाद भbes।र तो झालें नूम झालें कीजर्ट ए साविटिकस्पर नन वा लो लें विव और लेगा क्टिस्पोर अप्रेव Haa यहीं विक भी विष्ट ए मुसकिल विक एंगा। नहीं है। तिम एंग्यो पलुविट झाम इंद को भी बस्ट एंद का अवा झाम इंद भी हैं वा पॉब इलाव प्रिसी एंद एय। the comments that are coming in are evident that you have engaged the audience beautifully and the integration that you exhibited was just wonderful so thank you very much and well done keep it up thank you चुराओ एक अई लेनखि प्रेणाम प्रेणे साथ है जितना बुरूँ आशल primeiro कि भइ हमारे जो पुराने साथ 여기에 जितने भी बाल भारती निशात भौपाल स्वरी नौड़ा के साथ ही हैं वो अपने आप में अलग हैं इंका कोई वो नहीं है अरे नहीं सर नहीं सर जो चीज है वो है और बहुत अच्छा लगा काफी दिनों बाद आपको स्वस्त देखके मुझे बहुत अच्छा लगा थे धिकर सर बहुत अच्छा लगा आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगा थे यं धायर थे is बहुत बढ़ी है इंडी में कोई बल्zar कर दिया इंडिक वेन एक संगे कर दिया है queste इत्व प fod giggles vein bad बहुत बॉत बना इंडिक दियां तुमूना मैं, बहुत अच्छा, बहुत सुमदार, पलवी सर बहुत ही बड़ी आ प्रेजंटेशन था निखिस्ट निकल गया है, जा॥ भाउल की अधर स्टमधार आपके निकल गया है आज घड़ी बहुत जल्दी चल रही थी, एक घड़ी पता ही नहीं चला बिल्कुल भी आज मुझे लागा सुमाना बहुत थोटा वोला, हैदली फाइब टेन मिनिट नहीं टाइम यह नहीं को बोला बढ़िया बढ़िया बहुत अच्छा चला बाई, very good मज़ा आगे, मज़ा आगेए नहीं नहीज चला भाई अजय को प्रफ़ार्ट थिश्त चली गई अज। थिश्त चली गई आज। याज। अज। भाइब याज। दुद्ध। थिजित नियुक्वाइब धडिया। पता ही नहीं चल पाया कैसे ही लंटा निकल गया वहाँ आपके बहुत ही सुनदर गीत को सुनके तो मुझे बहुत सारे वीडियो ते लिए और भी बहुत सारे वीडियो थे नुसोफिय पोला की नहीं दाज़ा गाएगा अधियो थेंक्स तू स्कूल यहां लोगों को इस जगह पर खड़े रहके कम से कम हम लोगों मुझे डांस के बारे में हम बता सके बाद कुछ इनी बात बहुत बगद बढ़िया था बहुत अच्छा था आपका सुवनार इस वांटाफूल थेंक्यू मैम बहुत आप इसे हो और मुझे बहुत बढ़िया था आप दोनों का प्रोग्राम बहुत अच्छा था और बहुत कुछ सीखने को मिला और आप ऐसे ही हमें अपना ज्यान बाठते रहेंगे क्योंकि क्योंकि म्यूजिक जो है इस चीज के बाहर में कोई बताता नहीं है इसका कहीं पर इसकी जानकारी मजदी नहीं है मद्ए अफ़ी ठृड़े में अफे यह शौरु में सुनाय था बहुत ही अरट पैले दिन है अच्छा लगा ओपने उस और मौडिफाई किया बहुत बढ़िया था था समना कभी बहुत ज ऐसे आ बहुत अच्छा था स Elias सब्सक्राइब को मैं कनेक्ट कर पा रही थी नियुक्त सब्सक्राइब करें पहले से और आपकी ठीक है सब्सक्राइब कुल स्वस्थ हो आपको मेरी आवास से नहीं लग रहा है और फोन करने के लिए भी मना करते है खैजिक अपने इस ती लोगों ना करें सब्सक्राइब कर दी रेकौर्ड कर दी बंद कर दी रेकौर्डिंग पर रिये शीटल सोनाव करें सोना मैं संथीप जी वेरे नाइस सर बहुत संदर मिटिंग रही आजाकी थेंग यू वह पूरे संगेत विबाग को बहुत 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 बढ़ाई सर्थ thank you very much sir thank you झाल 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 झाल